दोस्तों, मैं अभिनव नेगी आप सबका स्वागत करता हूं BYJU'S exam prep GATE and ESE Hindi YouTube channel पर। दोस्तों, बहुत लोगों को थंबनेल देख के लग रहा होगा कि ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो 2022 में भेल या HPCL का एग्जाम देने वाले हैं, उनकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। दोस्तों, ये वीडियो उनके लिए तो है ही, स्ट्रेटेजी भी मैं बताऊंगा ही, लेकिन दोस्तों जिन्होंने एग्जाम ये फिल नहीं किया, किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में उनके पास एक समय ऐसा आएगा जब वो अपने मेन एग्जाम गेट या इंजीनियरिंग सर्विसेज की तैयारी कर रहे होंगे और बीच में अन्य काफ़ी एग्जाम, चाहे वो पीएसयू हो चाहे वो स्टेट सर्विस एग्जामिनेशन हो, वो आते रहेंगे। तो जिन दोस्तों का या जिन स्टूडेंट्स का एग्जाम अक्टूबर लास्ट या नवंबर फर्स्ट वीक में भेल या HPCL में है, उनको मैं स्ट्रेटेजी बताऊंगा इस वीडियो में। लेकिन एक और चीज मैं इसमें बताऊंगा कि जब भी हमारे भावी स्टूडेंट्स जो आने वाले एक दो साल में एग्जाम देंगे, उनके जब गेट ESE exam की तैयारी करते करते बीच के कुछ समय पे अन्य अन्य एग्जाम आते रहेंगे, तो उनकी तैयारी कैसे करनी है। सबसे पहले मैं आपको ले जाऊंगा भेल और HPCL के पैटर्न पर। दोनों, दोनों ही एग्जाम हमारे पास ढाई घंटे के 150 मिनट के होते हैं। जहां पर HPCL का एग्जाम 170 मार्क्स का होता है, वहीं पर भेल का एग्जाम 240 मार्क्स का होता है। लेकिन चाहे आप HPCL का 170 मार्क्स अटेम्प्ट कर रहे हो, चाहे भेल का आप 240 मार्क्स अटेम्प्ट कर रहे हो, दोनों ही पेपर आपको ढाई घंटे यानी कि 150 मिनट में सॉल्व करने हैं। दोस्तों, इससे पहले मैं आगे difficulty of level of questions बताऊं, आप इस सब से जान सकते हैं कि पेपर कोई बहुत मुश्किल नहीं होने वाला है। आपके पास एक क्वेश्चन करने के लिए 50 सेकंड या उससे भी कम है, तो ये अभिप्राय निकाला जा सकता है कि क्वेश्चंस का लेवल बहुत ही टफ नहीं होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल वो गहराइयों में नहीं उतरेगा। मैक्सिमम क्वेश्चंस, या मैं अगर एक्यूरेट कहूँ तो मोर देन 85% क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो आप क्वेश्चंस देखेंगे और टिक करेंगे। अच्छा, अगर मैं HPCL के 170 मार्क्स की बात करूं, 170 क्वेश्चंस जो आपको अटेम्प्ट करने होंगे ढाई घंटे में, तो 85 क्वेश्चंस आपके पास टेक्निकल डोमेन के होंगे, यानी कि आपके पास 50% 85 क्वेश्चंस आपके पास आप अपनी ब्रांच रिलेटेड दे रहे होंगे, और बाकी 85 क्वेश्चंस में आपके पास 17 मार्क्स की इंग्लिश होगी, 34 मार्क्स का आपके पास न्यूमेरिक एबिलिटी वाले क्वेश्चंस होंगे और 34 मार्क्स का ही रीजनिंग होगा। तो 50 टेक्निकल, 50% नॉन टेक्निकल। भेल की बात करें, 240 मार्क्स का आपके पास एग्जाम होगा। भेल में आपके पास 120 मार्क्स का या 120 क्वेश्चंस आपके पास टेक्निकल होंगे, that is again 50%। Remaining 120 questions में आपके पास 50 क्वेश्चंस रीजनिंग के, जीके यहाँ पे अलग है, जीके के यहाँ पे आपके पास 20 क्वेश्चंस और 50 क्वेश्चंस इंग्लिश के होंगे। आपके पास HPCL में जीके वाला पार्ट नहीं होगा, जीके की जगह आपके पास वहां पे न्यूमेरिक एबिलिटी रहेगा।
और HPCL में जहां पर आपके पास हर एक क्वेश्चन के लिए प्लस वन मार्क्स रहेगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, वहीं पर भेल पे आपके पास प्लस वन मार्क्स और negative marking minus point two five रहेगा। आप सबको मैं एक बात बता दूं दोस्तों, आप सभी इंजीनियर्स हैं, मेरी बात से रिलेट भी कर पाएंगे कि जहां पर भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है HPCL में आप सारे अटेम्प्ट करोगे, इतना मैं भी जानता हूं, आप भी जानते हो, आपको बताने की जरूरत नहीं है, इतने आप समझदार हो। या वो स्टूडेंट्स जो आने वाले एक दो साल में ऐसे एग्जाम देंगे वो सभी अटेम्प्ट करेंगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है जो मैं बता दूं आपको। लेकिन जहां पर भी नेगेटिव मार्किंग माइनस पॉइंट टू फाइव है, मैं आप सबको एक चीज बताना चाहता हूं कि अगर आप कैलकुलेटेड रिस्क लोगे तो most of the times, although still there are chances, there is probability, लेकिन आप पॉजिटिव साइड में ही रहोगे। मैं बहुत एक छोटा सा उदाहरण देकर आपको बताऊं, सपोज 20 क्वेश्चन ऐसे हैं जहां पर आपको कुछ भी नहीं आता, कैलकुलेटेड रिस्क छोड़ दो यार, मैं एकदम ब्लाइंड गेस की बात कर रहा हूं, आपको कुछ भी नहीं आता है। अगर चार ऑप्शन हैं तो आपके पास प्रोबेबिलिटी है कि आप एक सही कर दें, दैट इज 25%। 20 क्वेश्चन में आपके पास अगर आप ऐसे आंख बंद करके ब्लाइंड गेस करते हैं तो 5 क्वेश्चन सही करेंगे। 5 क्वेश्चन के लिए आपके पास मार्क्स मिलेंगे 5 into one, that is plus five marks. और 15 मार्क्स में 15 क्वेश्चंस पे आपको जो नेगेटिव मार्किंग मिलेगा वो 1/4 मिलेगा, 15 by 4 that is 3 point something. तो नेगेटिव वाला 3 पॉइंट समथिंग आया, प्लस वाला आपके पास 5 प्लस आया, तो ओवरऑल में प्लस होंगे। हमेशा जब नेगेटिव मार्किंग 1/3 रहती है, जैसे कि गेट या इंजीनियरिंग सर्विस एग्जामिनेशन में, वहां पर आप ब्लाइंड गेस करते हो तो 0 आएगा, लेकिन ये सारा प्रोबेबिलिटी पर है जब आप 25% सही कर रहे होंगे। इसके बाद मैं नंबर ऑफ जॉब्स पर जाऊं तो HPCL और BHEL में इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए हालांकि इस बार कोई जॉब नहीं है, लेकिन आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि सिविल इंजीनियरिंग के लिए HPCL में 25, भेल में 40, मैकेनिकल में 103, HPCL में जो ह्यूज वैकेंसीज है, BHEL में 30 और इलेक्ट्रिकल में 42 HPCL में और 15 भेल में है। दोस्तों, आपने बहुत बार एक बात सुनी होगी कि आपके पास एक ही सीट चाहिए आपको क्लियर करने के लिए। मैं उस बात से बहुत ज़्यादा रिलेट नहीं करता हूं। एज अ स्टूडेंट आपको एक ही सीट चाहिए होगी, लेकिन ज़्यादा नंबर ऑफ सीट्स रहेंगी तो आपके पास मोर ऑप्शंस है ना। एक सीट ही चाहिए, वो जो रैंक वन आने वाला होगा उसके लिए बात सही है। उसके लिए अगर एक ही सीट होती या 250 सीट होती या 500 सीट होती तो उसका होना ही था, चाहे एक सीट है चाहे 500 सीट है। लेकिन जिनकी बाकी रैंक्स आने वाली हैं उनके लिए अगर एक ही सीट होती तो दिक्कत हो सकती थी। तो मैं इसका बहुत बड़ा प्रशंसक या सपोर्टर नहीं हूं कि आप ही को एक ही सीट चाहिए। और एज अ टीचर खासकर मेरे पे, मेरे को एक सीट नहीं चाहिए, मैं चाहता हूं कि मैक्सिमम सीट्स आए ताकि बच्चों का भविष्य बन सके। अब बात करते हैं स्ट्रेटेजी का। दोस्तों, एक बार मैं आपको फिर से याद दिला दूं, चाहे आप इस बार HPCL और BHEL दे रहे हैं चाहे नहीं दे रहे हैं, अगर आप अभी थर्ड ईयर स्टूडेंट्स भी हैं तब भी इस वीडियो को ध्यान से सुनना। दोस्तों, बहुत बार ऐसा होगा जब आपका मेन एग्जाम गेट होगा या आईएएस होगा और बीच में अन्य एग्जाम आते रहेंगे। जो लोग मेरे को बहुत समय से फॉलो कर रहे हैं उनको मैं बता देता हूं, ऑल्दो उनको पता भी होगा कि जब आप पहली बार अपने कैरियर में, अपनी जिंदगी में प्रिपरेशन कर रहे हैं, उस वक्त आपका जो प्रिपरेशन होना चाहिए वो कंप्लीट साइकिल होना चाहिए। मतलब उसके बीच में आप एग्जाम दे दो, लेकिन उनको पास करने की इच्छा या उनको फोड़ने की इच्छा मत रखो। एज अ पैटर्न जानने के, एज अ एम्बियंस जानने के, एज अ एग्जाम एनवायरनमेंट जानने के आप उनको दे दो, ठीक है। लेकिन जब आप एकदम स्नैच करोगे ना अपनी सीट्स को, ओके, वो उस समय होगा जब आप एक टर्न पूरा, एक कंप्लीट साइकिल पढ़ चुके होंगे। तो पहला अपना साइकिल कंप्लीट कीजिए, उसके बाद अन्य एग्जामों में अटेम्प्ट करेंगे और उनको फोड़ेंगे। होता क्या है, कभी-कभी बच्चे पढ़ना स्टार्ट करते हैं, दो महीने बाद कोई स्टेट पीएससी आएगा, दो महीने बाद HPCL आएगा, बार्क आएगा, गेट आएगा, और हमेशा दो-दो महीने की ही पढ़ाई करते हैं, जिससे आप कंप्लीट डेप्थ ऑफ सिलेबस पे नहीं जा पाते हैं। तो फर्स्ट समय जब तैयारी करना स्टार्ट किए तो अपने आप को दीजिए आठ नौ महीने, उसमें कंप्लीट साइकिल एक बार अच्छे से पढ़िए। हाँ, बीच में कोई एग्जाम दे दो, लेकिन उसके लिए स्पेशली नहीं पढ़ना है। अब बात करता हूं कि उन बच्चों का जिनका एक कंप्लीट साइकिल हो चुका होगा या जो इस बार HPCL भेल के लिए दे रहे हैं। दोस्तों, एक बात तो स्पष्ट है, गेट में आपके पास एक क्वेश्चन के लिए तीन मार्क्स मिलते हैं, यहाँ पर आपके पास एक क्वेश्चन के लिए पचास सेकंड से भी कम मिल रहे हैं। तो बहुत ज्यादा इन डेप्थ कॉन्सेप्ट या बहुत ज्यादा कैलकुलेशन वाली चीजें नहीं आने वाली हैं। आपके पास जो चीजें आएंगी वो बहुत रियलिस्टिक और ऐसी चीजें होंगी जो आप देखेंगे, करेंगे, आता है तो करेंगे, नहीं आता तो नहीं करेंगे। आपको गेट का क्वेश्चन मैं अगर दिखा दूं तो आप श्योर नहीं हैं उसको अटेम्प्ट करते हुए कि कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको नहीं पता कि आप जो कॉन्सेप्ट अप्लाई कर रहे हैं वो कड़ी से कड़ी बनती जाएगी, स्टेप से स्टेप सब मिला पाएंगे, अंत तक पहुंचेंगे कि नहीं पहुंचेंगे। लेकिन ये चीज सिर्फ गेट में होगी जहां पे इन डेप्थ कॉन्सेप्ट पूछा है। जब आप गड्ढा खोदना स्टार्ट करोगे आपको नहीं पता है कि आप नीचे तक पहुंच पाओगे कि नहीं पहुंच पाओगे। हालांकि जिन क्वेश्चंस पर, जिन टॉपिक्स पर आप बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट हो और वो कोई पर्टिकुलर टाइप ऑफ क्वेश्चन जो आप पहले कर चुके हो उसमें आपको पता है कि मैं गड्ढा खोद ही दूंगा ये वाला तो, पर कोई क्वेश्चंस गेट में नए भी होते हैं, वहां पर आप श्योर नहीं हो, आप स्टेप से स्टेप, कड़ी से कड़ी मिलाओगे और देखोगे लास्ट तक पहुंच पाते हो कि नहीं। इस तरीके की चीजें भेल HPCL वाले एग्जामों में नहीं होंगी या बहुत ही दुर्लभ होंगी। पांच परसेंट क्वेश्चन भी ऐसे नहीं होंगे, क्योंकि आप देखोगे क्वेश्चन सॉल्व करोगे, देखोगे क्वेश्चन टिक करोगे या तो नहीं करोगे। तो यहां पर आप इंजीनियरिंग सर्विसेज के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और गेट के एक मार्क्स क्वेश्चंस को आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। हालांकि मैं बहुत, मेरे को नहीं पता आप एज अ व्यूअर आपको पसंद आएगी ये बात, एज अ स्टूडेंट आपको पसंद आएगी ये बात, एज अ एस्पिरेंट बात पसंद आएगी कि नहीं, पर as a teacher, as a mentor, as a guide अभिनव नेगी का या मेरा या किसी का भी ये धर्म है कि मेरे को सही चीज बतानी है, वो नहीं कि जो आपको सुनने में अच्छा लगे। मेरे को आपको सही दिशा दिखानी है, चलना या नहीं चलना आपका काम है दोस्तों। एक टीचर आपको कॉन्सेप्ट समझा सकता है, प्रैक्टिस करना आपका काम है। एक टीचर आपको सही दिशा दिखा सकता है, उस सही दिशा पे चलना आपका काम है। एक टीचर आपको मोटिवेट कर सकता है, लेकिन उस मोटिवेशन को कायम रखना अप टू द एग्जाम आपका काम है दोस्तों। कभी भी रिजल्ट सिर्फ एक हाथ से नहीं बजेगा, हाथ में ताली एक हाथ से नहीं बजती है, दोनों का सहयोग होगा दोस्तों। तो मैं आपको चीज जो बता रहा था, सुनना आप, अच्छी लगे ना लगे कमेंट में आप बाद, बाद में बता देना। जब आप तैयारी करते हैं ना, जब मैं जब किसी पौधे को या किसी बच्चे को जब मैं पढ़ा रहा हूँ, चीजें सिखा रहा हूँ, तो उस वक्त जब भी मैं कोई टॉपिक समझाऊंगा या इलेक्ट्रॉनिक्स का डिजिटल सब्जेक्ट आप अपने टीचर से समझ रहे हैं या मैं सोम पढ़ा रहा हूँ, तो जब मैं S F D B M D पढ़ा रहा हूँ या कोई एक्स वाई जेड टॉपिक पढ़ा रहा हूँ, तो मेरे मन में ये नहीं होगा कि मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ गेट के लिए, मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ इंजीनियरिंग सर्विसेज के लिए, मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ HPCL के लिए और मैं टॉपिक पढ़ा रहा हूँ भेल के लिए। Similarly as a aspirant, as a student, आप भी जब कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं तो इसलिए नहीं पढ़ रहे हैं कि मैं वो वाला एग्जाम क्लियर करूंगा या मैं गेट करूंगा या मैं HPCL नहीं करूंगा। जब मैं पढ़ा रहा हूं या आप वो विद्या ग्रहण कर रहे हैं, आप वो कॉन्सेप्ट ग्रहण कर रहे हैं, तो किसी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं करते हम, हम उसको कॉन्सेप्ट पॉइंट ऑफ व्यू से करते हैं। हाँ, लेकिन एग्जाम से एक महीने पहले आप पर्टिकुलर उस तरीके के एग्जाम प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन ये HPCL और भेल का फोकस उन्हीं को करना है जिनका सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, मोर देन 70, 80, 90% कंप्लीट हो चुका है। अदरवाइज दोस्तों, अगर आप स्टिल इनिशियल फेसेस पे हैं, आपका 30% सिलेबस ही हुआ है, तब भी आप भेल और HPCL की तरफ जा रहे हैं तो आपका वहां रिजल्ट नहीं आने वाला है बहुत अच्छा। ओके, मैक्सिमम चांस वहां पे आप क्लियर नहीं कर पाएंगे 30-40% सिलेबस पर, और ये आपको इफेक्ट करेगा गेट 2023 पर भी। तो अगर आपका 70% से ज्यादा सिलेबस हो चुका है तभी भेल और HPCL के लिए स्पेशली तैयारी करिए, और फिर उसके बाद आने वाले 2 या 3 महीने में गेट की तैयारी कीजिए। अगर आपका सिलेबस उससे कम हुआ है, 20, 30, 40% से कम हुआ है, तो भेल और HPCL को आप दे दीजिए एक एग्जाम पैटर्न जानने के लिए, एक एमबीएस जानने के लिए, लेकिन मेन टारगेट आप गेट पे ही रखिए। स्ट्रेटेजी कुछ नहीं है उन बच्चों के लिए जिनका syllabus most of the syllabus खत्म हो चुका है। आप इंजीनियरिंग सर्विसेज के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, गेट के एक मार्क्स क्वेश्चंस ऐसे अटेम्प्ट कीजिए और अपने जो कवरेज ऑफ सिलेबस उसको वास्ट रखिए, क्योंकि यहां पर आपके पास 240 क्वेश्चन या 170 क्वेश्चन HPCL में आने वाले, तो वास्ट कवरेज ऑफ सिलेबस होगा और कहीं-कहीं पर वो आपसे डाटाबेस क्वेश्चन भी पूछ सकता है, जिसके चांसेस गेट एग्जाम में बहुत कम है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा, और आने वाले दिनों में आपको और इसी तरीके के कौन से वीडियो चाहिए जो आपकी स्ट्रेटेजी को लेकर या किसी टेक्निकल कंटेंट को लेकर आपको जरूरत चाहिए, तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। और अपने सारे दोस्तों को, चाहे वो HPCL दे रहे हैं, चाहे वो भेल दे रहे हैं, चाहे नहीं दे रहे हैं, चाहे वो थर्ड ईयर में, चाहे उनके पास ये सिचुएशन एक साल बाद आएगी, शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी, बहुत सारे स्टूडेंट इस चीज को समझ नहीं पाते हैं और हर एग्जाम के पीछे पड़ जाते हैं, हर दो महीने में नए एग्जाम की तैयारी करते हैं, जिससे उनकी कंप्लीट तैयारी कभी भी नहीं होती है। तो हमेशा फर्स्ट साइकिल जब पहली बार तैयारी करने बैठे तो कंप्लीट कीजिए, उसके बाद फोड़ेंगे हर एक एग्जाम को जो हमारे रास्ते में आएगा। कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe. Thank you. मैं अभिनव नेगी लेता हूं आपसे विदा, बहुत जल्द मिलूंगा एक नई वीडियो पर।